नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ मानसी जायसवाल। राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं के बीच में जुबानी जंग तेज हो गई है। जी हां, राजस्थान कांग्रेस में लगातार सियासी घमासान देखने को मिल रहा है। भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पार्टी पर निशाना साध रही है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी भी दावा ठोक रही है कि राजस्थान में इस बार दोबारा से कांग्रेस की सरकार आने वाली है। वहीं bjp कह रही है कि सुपड़ा साफ इस वक्त कांग्रेस का होता हुआ नजर आएगा। तकरीबन पाँच महीने का समय राजस्थान जो है विधानसभा चुनाव में बचा है। ऐसे में govind singh dotasra पर लगातार निशाना साधते हुए भारतीय जनता पार्टी के नेता नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, govind singh dotasra जो है वो लगातार भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते रहते हैं। इस बार डोटासरा पर बड़ा हमला बोलते हुए इस बार bjp के जो नेता हैं मदन लाल मदन लाल दिलावर नजर आए। जी हाँ, उन्होंने आ, क्या कुछ कहा है वो आपको बता देते हैं। विधानसभा चुनाव प्रचार से पहले नेताओं की बीच आरोप प्रत्यारोपों की बौछार सियासत शुरू हो गई है। नेताओं के बोल भी बिगड़ने लगे हैं। नेताओं के बिगड़े बोल सुर्खियां बन रही हैं। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष govind singh dotasra ने एक सभा में कहा था कि रामगंज मंडी से bjp के मदन दिलावर कैसे जीत जाते हैं। इस बयान के बाद मदन लाल दिलावर ने पलटवार करते हुए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष govind singh dotasra पर जोरदार हमला बोला है। जी हाँ, हमला बोलते हुए उन्होंने कहा है कि डोटासरा जी, मदन दिलावर ऐसे जीतता है क्योंकि जनता का आशीर्वाद प्राप्त है। मदन दिलावर जनता की सेवा करता है, मदन दिलावर जनता के बीच रहता है और वो अपने परिवार के लोगों को आपकी तरह पेपर आउट करवाकर, आईपीएससी से पेपर मंगवाकर, नकल करवाकर आरएएस नहीं बनाता है। बड़ा बयान इस वक्त डोटासरा पर देते हुए नजर आए दिलावर। डोटासरा जी, आप कहते हैं कि आपको आरएसएस की विचारधारा ठीक नहीं लगती है। मैं आपको बता दूं कि आरएसएस की विचारधारा तो सामान्य विचारधारा है। आरएसएस वसुधैव कुटुंबकम में विश्वास करता है, देश के प्रत्येक नागरिक के उत्थान और विकास की बात करता है, देश को सुरक्षित रखने की बात करती है, देश के सम्मान की बात करता है, देश से आतंकवाद की सफाई की बात करता है। इसका मतलब आप आरएसएस की विचारधारा के विरोध में हैं। आप देशभक्त, चरित्रवान और संस्कारित लोग नहीं चाहते हैं। तो इसके अलावा दिलावर ने कहा कि जब शिक्षा मंत्री थे उस दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शिक्षकों के एक कार्यक्रम में पूछा था कि आपको ट्रांसफर के लिए पैसे देने पड़ते हैं क्या। उस दौरान सभी शिक्षकों ने एक राय होकर कहा था कि हाँ, देने पड़ते हैं। इसका सीधा अर्थ हुआ कि आप ट्रांसफर के भी पैसे खाते हैं। साफ तौर पर यह बात कहते हुए नजर आए। और इसके अलावा बड़ा आरोप जो govind singh dotasra पर लगाया गया दिलावर की तरफ से वो ये था कि govind singh dotasra आप जेल जाओगे तो निकालने वाला कोई नहीं मिलेगा। दरअसल पेपर लीक का जो मामला उठाते हुए नजर आए मदन लाल दिलावर, उस पूरे मामले पर उन्होंने ये कहा कि अगर आप जेल जाओगे तो निकालने वाला कोई नहीं रहेगा। ये बड़ा बयान और बड़ा हमला डोटासरा पर दिलावर करते हुए नजर आया। अब देखना होगा कि govind singh dotasra का इस पूरे मामले पर क्या कुछ बयान आता है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next9news।